ऑर्गेनिक तरीके से बिल्कुल फ्री में आप भी अपने घर पर टमाटर उगा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करने वाले हैं टमाटर के पौधे के बारे में कि हमें इसकी देखरेख किस तरीके से करनी है। इसके साथ ही हम ज़्यादा से ज़्यादा टमाटर एक ही पौधे से किस तरीके से ले सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने भी अपने घर पर कुछ टमाटर के पौधे उगाए हुए हैं, जिनमें अभी अच्छी संख्या में टमाटर लगने लगे हैं। वैसे तो जो टमाटर का पौधा होता है पूरे साल ग्रो करता है, इसे ग्रो करने के लिए ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होती, बस कुछ चीज़ों का हमें ध्यान देना होता है जिससे हम घर पर ही अच्छी संख्या में टमाटर ले सकें। तो सबसे पहले तो दोस्तों, जितने भी मेरे पास अभी ये टमाटर के पौधे लगे हुए हैं, ये मैं बीज खरीद के नहीं लाई थी। ये मेरे जो मैंने छत पे गमले रखे हुए हैं, उनमें छोटे छोटे से पेड़ अपने आप ही निकल आते हैं, क्योंकि मैं अपने गमलों में किचन वेस्ट का यूज करती हूँ। और जब हम किचन वेस्ट का यूज करते हैं तो जब हम उसमें टमाटर के छिलके या टमाटर काट के फेंकते हैं तो जो हम टमाटर उसमें फेंक देते हैं या फिर कुछ टमाटर ऐसे ख़राब होते हैं जो हम बिल्कुल हटा देते हैं, वो अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। तो जब भी मेरे गमलों के आसपास छोटे-छोटे टमाटर के पौधे निकल आते हैं तो मैं उनको निकाल के अलग-अलग गमलों पे लगा देती हूँ और उन्हीं से बहुत ही अच्छे हमको टमाटर मिल जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, टमाटर का पौधा लगाना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आप चाहते हैं आप घर पे ही टमाटर के पौधे उगाएं, बिना बीज खरीदें, तो जब भी आप मार्केट से टमाटर लाते हैं तो उसमें एक अच्छा सा टमाटर देखिए जिसके साइज अच्छा हो, कलर अच्छा हो। आप टमाटर को काटिए, उसके अंदर आपको गूदा नज़र आएगा जिसमें आपको छोटे-छोटे बीज नज़र आएंगे। आप उन बीजों को निकाल के सिंपली मिट्टी पे कहीं पे भी डाल देते हैं, वहीं से उसके पौधे निकल आते हैं। टमाटर के बीजों को उगाने के लिए बहुत ज़्यादा देखरेख की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ हल्की नमी वाली मिट्टी की ज़रूरत होती है। अगर आप हल्की नमी वाली मिट्टी रखते हैं तो जो बीज होते हैं अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। तो टमाटर का पौधा लगाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। टमाटर के पौधे में जो ज़्यादातर मैंने एक प्रॉब्लम देखी है वो आती है लीफ माइनर की। इसकी पत्तियों में अगर आप देखेंगे तो वाइट कलर की इस तरीके से लाइन सी बन जाती है। तो जो ये लाइन होती है दोस्तों, इसमें एक बिल्कुल छोटा सा बारीक सा कीट होता है ब्लैक कलर का। अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको दिखेगा। जो ये कीट होता है ये पत्तियों का रस चूस के ही जिंदा रहता है, लेकिन इससे पौधे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन अगर ये पौधे पर बहुत ज़्यादा हो जाए तब जाके पौधे को प्रॉब्लम होती है। इसके लिए आप किसी कीटनाशक का स्प्रे कर सकते हैं पौधे पे, या फिर नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपके पौधे में जो ये प्रॉब्लम है बहुत कम है तो आप इस तरीके से पत्तियों को तोड़ सकते हैं। जिस पत्ती में आपको लगता है कि इस कीट का अटैक हो गया है तो आप वहाँ पे से पत्ती को कट करके उस पत्ती को दूर फेंक दीजिए, जिससे पौधे में वो प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं सनलाइट की। टमाटर का जो पौधा होता है इसे खुला एरिया और अच्छी धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन अब आने वाला है गर्मियों का मौसम। जो गर्मियों का मौसम होता है इस टाइम पे आप इस पौधे को तीन से चार घंटे की धूप देते हैं तो वो इसके लिए काफ़ी रहती है। सर्दियों के मौसम में पौधे को पूरी धूप मिलना ज़रूरी होता है, लेकिन जो गर्मियों की धूप होती है काफ़ी ज़्यादा तेज़ होती है, तो तीन से चार घंटे की धूप इस पौधे के लिए काफ़ी है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं वाटरिंग की। टमाटर के पौधे को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। टमाटर के पौधे की जो मिट्टी होती है, अगर हल्की सी नम रहेगी तो पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा सूखी रहेगी तो पौधा मुरझाने लगता है और आप देखेंगे कि कुछ टाइम बाद आपका पौधा धीरे धीरे ख़राब हो सकता है। इसलिए इसकी मिट्टी में हमेशा नमी बनाए रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट हम बात करेंगे पिंचिंग के बारे में। आपने देखा होगा जो टमाटर का पौधा होता है, जब ये पौधा छोटा सा होता है तभी से इस पौधे में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। लेकिन अभी हमें इस पौधे से फ्लावरिंग नहीं लेनी है, क्योंकि पौधा अभी बहुत ज़्यादा छोटा है। अगर हम इस पौधे में अभी इन फूलों को छोड़ देते हैं तो जो ये फूल हैं छोटे छोटे टमाटर में बदल जाएँगे, लेकिन जो पौधा होगा बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं कर पाएगा, क्योंकि इस पौधे में अभी बहुत ज़्यादा एनर्जी नहीं है कि ये अपने पे टमाटर ग्रो कर सके। तो तो इसीलिए जब पौधा बिल्कुल छोटा हो और आपको लग रहा है उसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है तो उन फूलों को आपको तोड़ देना है। इसके साथ ही हमें एक चीज़ का और ध्यान देना है। हमारे पास जितने भी पौधे होते हैं, हम उनकी टाइम टाइम पे पिंचिंग करते हैं कि वो पौधा हमारा घना हो। लेकिन टमाटर के पौधे में हमें बहुत ज़्यादा पिंचिंग नहीं करनी होती है। वो इसलिए क्योंकि अगर आप टमाटर के पौधे को गौर से देखेंगे, जहाँ से टमाटर के पौधे की ग्रोथ होती है वहीं से इसकी फ्लावरिंग स्टार्ट होती है। ये देखिए, यहाँ पे से इसकी टिप में देखिए, इसकी जहाँ पे से इसके टिप में नई नई पत्तियाँ आती हैं, वहीं से इसकी फ्लावरिंग स्टार्ट होती है। अगर हम बार बार इसकी टिप को पिंच करते रहेंगे इसे घना बनाने के लिए तो जो इसकी फ्लावरिंग होगी वो बार बार ख़त्म हो जाएगी और हमारा जो टमाटर का पौधा है वो फ्लावरिंग पे नहीं आ पाएगा। तो इसलिए जो टमाटर के पौधे की जो पिंचिंग होती है दोस्तों, वो सिर्फ एक ही बार आपको करनी है। जब आपका पौधा पाँच से छः इंच का होता है, जैसे ये पौधा है पाँच से छः इंच का, तो मैंने इसकी ये टिप को तोड़ दिया है। इसकी जो मैंने ये टिप तोड़ी है, अब इसके नीचे से नई नई ब्रांचें आएंगी और पौधा घना हो जाएगा और इसके बाद अब हमें इसकी कोई भी पिंचिंग नहीं करनी है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे फर्टिलाइज़र की। टमाटर का जो पौधा होता है दोस्तों, इसे ऑर्गेनिक चीज़ें काफ़ी ज़्यादा पसंद होती है। आप इसमें जितनी ज़्यादा ऑर्गेनिक चीज़ें डालेंगे, आपका पौधा उतने अच्छे से ग्रोथ करेगा। आपको अपने टमाटर की पौधे की ग्रोथ के लिए आपको बाहर की केमिकल वाली कोई भी चीज़ नहीं डालनी है। आप घर से ही निकलने वाली चीज़ों से इसको बड़ा कर सकते हैं। सबसे पहले तो अगर आप गमले में टमाटर का पौधा उगा रहे हैं तो जो भी आपके घर से किचन वेस्ट निकलता है, सब्जियों के, फलों के जितने भी छिलके निकलते हैं, आपको अपने गमले में वो नीचे से भर देना है। जैसे मेरा ये पॉट है, इसमें मैंने नीचे आधा हिस्सा पूरा किचन वेस्ट का डाला है और उसके ऊपर मैंने इसमें मिट्टी डाल दी और उसके बाद मैंने ये छोटे से दो टमाटर के पेड़ उसके ऊपर लगा दिए और इसमें एक साइड पे छोटा सा आलू का पेड़ भी निकल आया है। वो इसलिए निकला है दोस्तों, जो नीचे मैंने इसमें किचन वेस्ट डाला हुआ है उसमें हो सकता है कोई आलू कटा हुआ भी चले गया हो और उसी से वो पौधा निकल के आया हुआ है। तो जो मैंने इस गमले में दो छोटे से ये टमाटर के पौधे उगाए हुए हैं।
जब तक इन पौधों की जड़ें बढ़ेंगी तो जो मैंने नीचे इसमें किचन वेस्ट डाला है वो डिकम्पोस्ट हो जाएगी और पौधे को बहुत अच्छी खाद देगी। तो इस तरीके से आपको अपना गमला भरना है। इसके साथ ही आप पौधे में 30 परसेंट के लगभग गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट या फिर आपके पास किचन कंपोस्ट है वो भी डाल सकते हैं, जिससे पौधे की जो ग्रोथ है और भी ज़्यादा अच्छी हो। इसके साथ ही पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए आप हर 20-20 दिन में इस पौधे को कोई ना कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए। आप लिक्विड फर्टिलाइज़र में गोबर की खाद का लिक्विड बना के दे सकते हैं या फिर वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड बना के दे सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद का जो लिक्विड होता है, इसमें नाइट्रोजन का लेवल बहुत ज़्यादा हाई रहता है। जब पौधा आपका छोटा है तो 15 से 20 दिन में आप इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को दे सकते हैं। जब आपको लग रहा है आपके पौधे में फ्लावरिंग स्टार्ट होने वाली है, तब आप अपने पौधे को प्याज के छिलकों का लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, जो पौधे की फ्रूटिंग में बहुत ही अच्छा काम करेगा। जैसे ही आपके टमाटर के पौधे में आपको लग रहा है टमाटर लग गए हैं और वो थोड़ा सा जो उनका कलर है वो चेंज होने लग गया है, वो हल्के से येलो येलो से दिखने लगे हैं, तो आप उनको तोड़ के अंदर रख लें। क्योंकि दोस्तों जब आप टमाटर को पौधे में ऐसे ही छोड़ देते हैं और वो पकने लगते हैं तो जो पौधा होता है पूरी की पूरी एनर्जी उस टमाटर को पकाने में लग जाता है और जो पीछे से छोटे-छोटे से टमाटर हो रहे हैं वो ग्रो नहीं कर पाते। इसलिए जैसे ही आपको लगता है कि हल्का सा टमाटर का कलर चेंज होने लग गया तो आप उनको तोड़ के अंदर रख देते हैं, तो दो से तीन दिन में ही जो अंदर रखा हुआ टमाटर है वो लाल हो जाता है। इसके साथ ही जो टमाटर का पौधा होता है इसे कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और कैल्शियम की कमी से कई बार जो आपने देखा होगा टमाटर होते हैं वो आड़े टेढ़े या फिर उनमें दाग से लगने लगते हैं। तो इसके लिए आप जब टमाटर के पौधे की मिट्टी बनाते हैं तो आप उसमें दो से तीन चुटकी जो खाने वाला चूना आता है जिसे पान में यूज किया जाता है, आपको किसी पान वाले की दुकान में मिल जाएगा, या फिर जो सुपारी खाते हैं उसमें एक छोटी सी डिब्बी आती है खाने वाले चूने की, उसका यूज आप कर सकते हैं। ये पौधे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। ये बहुत ही कम रेट में आपको पाँच से दस रुपये में छोटी सी डिब्बी मिल जाएगी। तो आप उस चूने को दो से तीन चुटकी आप मिट्टी में मिला दीजिए, ये पौधे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसके साथ ही आपको अपने टमाटर के पौधे में हर 20 दिन में छाछ का यूज करना है। छाछ का यूज आपको दो तरीके से आप कर सकते हैं। एक तो आप एक लीटर पानी में 20 से 30 एम एल छाछ को मिला के पौधे के ऊपर स्प्रे करिए, इससे आपको दो फायदे होंगे। एक तो पौधे पे कीट का अटैक नहीं होगा, क्योंकि जो छाछ होती है वो बहुत अच्छा कीटनाशक भी है। इसके साथ ही जो पौधे की ग्रोथ होगी वो भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से होगी। दूसरा यूज आप कर सकते हैं, एक लीटर पानी में आप आधा गिलास छाछ डाल दीजिए और पौधे में अच्छे से पौधे की मिट्टी में डाल दीजिए। इससे जो टमाटर का साइज होगा वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा, साथ ही जो पौधा होगा वो बहुत जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों टमाटर के पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए और टमाटरों के अच्छे साइज के लिए आप महीने में एक बार छाछ का यूज जरूर कीजिए। इसके साथ ही साथ लिक्विड फर्टिलाइजर भी आपको टाइम टाइम पर डालना है। बस इतना सा करने से ही आपके घर पर आपको काफ़ी अच्छी संख्या में टमाटर मिल जाएंगे।
अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।